hello dear friends, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम पढ़ेंगे चाँद वाली अम्मा के क्वेश्चन आंसर। तो देखिए हमारा फर्स्ट प्रश्न है, तुम्हारी कल्पना से बूढ़ी अम्मा चाँद पर क्यों चढ़ गई होगी? तो इसका उत्तर है, बूढ़ी अम्मा आसमान से परेशान होकर चाँद पर चढ़ गई होंगी। प्रश्न नंबर दो, चाँद वाली अम्मा झाड़ू क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? उत्तर है, चाँद वाली अम्मा झाड़ू इसलिए नहीं छोड़ना चाहती थी क्योंकि उनके पास एक ही झाड़ू थी। प्रश्न नंबर तीन, चित्रों को देखकर बताओ कि अम्मा के साथ कौन-कौन रहता होगा। उत्तर है, वैसे तो अम्मा के साथ कोई भी नहीं था, लेकिन यहाँ पे कहा है चित्रों को देखकर बताना है। तो कौन था? अम्मा के साथ बादल, चिड़िया, आसमान, चाँद, झाड़ू रहते थे। प्रश्न नंबर चार, आसमान बार-बार आकर अम्मा की कमर से क्यों टकराता था? तुम्हें क्या लगता है? उत्तर है, आसमान बार-बार आकर अम्मा के कमर से इसलिए टकराता था क्योंकि आसमान को अम्मा को छेड़ने में मज़ा आता था, वह शरारती था। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब है रूठना मनाना। जब बूढ़ी अम्मा उड़ उड़ी जा रही थी तो उन्होंने आसमान को हर तरह से मनाने की कोशिश की। बताओ उन्होंने क्या-क्या कहा होगा? तो आपको इसमें लिखना है। तो अब इसमें लिखेंगे, घबरा कर देखो अम्मा ने क्या कहा होगा। बेटा मुझे ऊपर मत लेकर जा, मुझे डर लग रहा है। फिर देखिए गिड़गिड़ा कर क्या कहा होगा, मुझे डर लग रहा है, मैं यहाँ से गिर जाऊंगी। अब देखिए आगे क्या बोलेंगी अम्मा, गुस्से से, तूने मुझे नहीं छोड़ा तो तेरे लिए अच्छा नहीं होगा। अब देखिए तरकीब सूझने पर, आगे आगे से मुझे नहीं मारू, आगे से तुझे नहीं मारूंगी, मुझे अब छोड़ दे। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट रख लें। अब देखिए घूरना, अम्मा उसे घूर कर देखती तो आसमान थोड़ा हट जाता। कब कब ऐसा होता है जब तुम्हें कोई घूर कर देखता है, जैसे मेरा दोस्त मुझे घूर कर देखता है जब मैं उसका मजाक उड़ाता हूँ। तो देखिए मेरे पिता मुझे घूर कर देखते हैं जब मैं पढ़ाई नहीं करता। ठीक है, मेरे शिक्षक मुझे घूर कर देखते हैं जब मैं कक्षा में शरारत करता हूँ। देखिए मेरी बहन या मेरा भाई मुझे घूर कर देखते हैं जब मैं उसको टीवी नहीं देखने देता।
अब देखिए दम लगा के हईशा। रस्सी रस्सा कस्सी के खेल में दो टोलियों के बीच में खूब खींचातानी होती है। कुछ और खेलों के नाम लिखो जिसमें दो टोलियाँ खेलती हों, जैसे बैडमिंटन, उसमें दो लोग होते हैं, क्रिकेट में भी काफ़ी लोग होते हैं, हॉकी, खो खो, तो ये टोलियाँ हैं, ठीक है। अब देखिए साफ सफाई, घर की सफाई करने के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल होता है? तो आप लिखेंगे झाड़ू, पानी, वाइपर, बाल्टी, पोछा, ठीक है। नेक्स्ट है किन किन मौक़ों पर तुम्हारे घर का सारा सामान हटाकर खूब जोर शोर से सफाई होती है? तो कब कब होती है? दीपावली में सब लोग करते हैं, पूजा पाठ हो तब, होली में घर की क्या है सारे सामान हटा के सारी साफ सफाई की जाती है। देखिए ये मौके खास क्यों हैं? इन मौक़ों पर पूजा होती है और मेहमान आते हैं। सफाई के काम से जुड़े हुए शब्द सोचो और लिखो, जैसे झाड़ना क्या है, चमकाना, रगड़ना, धोना, झाड़ू लगाना। काम कौन करता है? बूढ़ी अम्मा अकेली रहती थी, उन्हें घर का सारा काम अकेले ही करना पड़ता होगा। उन कामों की सूची बनाओ जो उन्हें सुबह से शाम तक करने पड़ते होंगे। यह भी बताओ कि तुम्हारे घर में ये काम कौन-कौन करता है। तो देखिए बूढ़ी अम्मा के काम, ठीक है, मेरे घर के, मेरे घर में कौन करता है? सफाई करना, ठीक है, कपड़े धोना, खाना बनाना, पानी भरना, ये बूढ़ी अम्मा करती है। आपके घर में जो करते हैं आप उनके यहाँ पे खुद नाम लिखेंगे, ठीक है। तुम कौन से काम करते हो, अपने कामों के बारे में बताओ। घर के काम यहाँ पे आप लिखेंगे, आप जो जो घर में काम करते हैं, ठीक है। घर से बाहर के काम जो आप घर से बाहर करते हो वो आप खुद करेंगे। नेक्स्ट है तुम बूढ़ी अम्मा की मदद किन किन कामों में कर सकते हो? तो पानी भरने में, खाना बनाने में, सफाई में। नेक्स्ट, कितने नाम कितने काम। इस कहानी में नाम वाले और काम वाले कई शब्द आए हैं, उन्हें छांटकर नीचे तालिका में लिखो। देखिए यहाँ पे लिखना है ना, नाम वाले शब्द और यहाँ पे काम वाले शब्द। नाम जैसे आसमान, झाड़ू, पानी, अम्मा। और यहाँ देखिए काम वाले नाम, खाना बनाना, पानी लाना, झाड़ू लाना लगाना, कपड़े धोना।
तो ये थे आज का हमारा चाँद वाली अम्मा के क्वेश्चन आंसर और अभ्यास के कुछ इम्पोर्टेंट्स वर्क। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और आपको नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के नोट्स चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर चाहिए जो बोर्ड एग्ज़ाम में आते हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपने दूसरे चैनल का लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। आपको जैसे बड़े भाई बहन हो तो आपको वीडियोस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक लिंक मिल जाएगा। मेरे दूसरे चैनल का नाम है all study easily, तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। Thank you.